परदेशीपुरा पुलिस ने दो साल पहले लॉकडाउन के दौरान नाले में सफाई करते वक्त मिली लाश के मामले में खुलासा करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्त में लिया है। मुख्य आरोपी अभी भी पुलिस की गिरफ्त से दूर है, जिसने दृश्यम फिल्म से प्रेरणा लेकर इस हत्याकांड को अंजाम दिया था। परदेशीपुरा पुलिस के मुताबिक 22 जनवरी 2021 में परदेशीपुरा क्षेत्र में नाला खुदाई का काम चल रहा था। गाद निकालने के दौरान वहां से एक लाश मिली थी, जिसके कमर के ऊपर का हिस्सा नहीं था। इसके बाद आसपास खुदाई करवाकर बॉडी के अन्य हिस्सों को तलाशा गया, लेकिन वह नहीं मिल सके। इसके बाद पुलिस ने अपने मुखबिर तंत्र को एक्टिव किया। इस बीच पता चला कि हीरानगर थाना क्षेत्र में अर्चना नामक महिला की गुमशुदगी परिजनों ने दर्ज करवाई थी और विशाल नामक युवक पर संदेह जताया था। इसी बीच पुलिस को पता चला कि विशाल अर्चना के भाई संदीप डाबर के साथ मिलकर अवैध शराब का काम करता था। इसी सिलसिले में विशाल का संदीप के घर आना जाना था। इसी दौरान विशाल का संदीप की बहन अर्चना से प्रेम संबंध हो गया था। इसकी जानकारी जब विशाल की पत्नी को लगी तो घर में विवाद होने लगे। धीरे धीरे विवाद बढ़ने लगा तो विशाल ने अर्चना को रास्ते से हटाने के लिए मिलने बुलाया और फिर दुपट्टे से उसका गला घोटकर अपने साथी सत्यम उर्फ सत्यनारायण और शिवनंदन उर्फ जॉन के साथ मिलकर बॉडी पर नमक डालकर घर के पीछे ही चैम्बर में गाड़ दिया था। मामले में पुलिस ने दो साल बाद दृश्यम फिल्म से इंस्पायर होकर इस हत्याकांड को अंजाम देने वाले विशाल के साथ ही सत्यम उर्फ सत्यनारायण और शिवनंदन उर्फ जॉन को गिरफ्तार कर लिया है। मुख्य आरोपी विशाल अभी फरार है।
उनसे पूछा नहीं हूँ कि दृश्यम के, लेकिन सर्कमस्टेंसेज ऐसे हैं कि दृश्यम जैसी फिल्मों से प्रेरणा तो मिल गई होगी, लेकिन चूंकि विशाल जो मुख्य किरदार है वो अभी करीबन दो घंटे पहले ही गिरफ्त में आया है, तो बहुत कुछ पूछा जाना उससे बाकी है। तो जैसे और बातें आएंगी तो मैं आपसे शेयर करूंगा।